प्रियो शिक्षार्थियो नमस्कार आज की इस चर्चा में हम आपके सामने आपके पाठ्यक्रम में चौधवे पाठ महादेवी वर्मा पर चर्चा करेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास में एक अत्यंत महतून काव्यधारा है छायावाद चायावादी काव्यती विशेष्ताओं में प्रमुख हैं वयक्तिक्ता, आत्माभी व्यक्ति, वेदना तथा पीड़ा, कल्पना, प्रिकृती, मानवी करण, पृतिकात्मक्ता, लाक्षनिक्ता और तत्सम प्रधान शैली आदी आप जानते ही हैं कि महादेवी वर्मा छायवाद के प्रमुख चार स्तंभों में से एक हैं इनकी कविताएं निहार, नीरजा, यामा, रश्मी, सांध्यगीत और दीप शिखा नाम के काव्य संग्रहों में संकलित हैं सिक्षार्थियो महादेवी वर्मा की एक प्रसिद्ध कविता है मैं नीर भरी दुख की बदली जिस पर आज हम चर्चा करने जा रहे हैं इस चर्चा से पहले यह आवशक है कि हम आपको यह कविता एक बार सुना दें आईए मैं नीर भरी दुख की बदली कविता को एक बार सुन लेते हैं मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में चिर निस्पंद बसा, क्रंदन में आहत विश्व हसा, नैनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्जणनी मचली, मेरा पगपग संगीत भरा, श्वासों में स्वप्न पराग जरा, नभके नवरंग, बुनते दुकूल, छाया में मलय बयार पली, मैं ख्षितिज भिरकुट पर घिर धूमिल, चिन्ता का भार बनी अविरल, रजकन पर जलकन हो बरसी, नव जीवन अंकुर बन निकली, पथ को न मलिन करता आना, पदचिन्ह न दे जाता जाना, सुधि मेरे आगम की जग में, सुख्की सिरन हो अंत खिली, विश्थित नभका कोई को ना, मेरा न कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, उमडी कल्थी मिट आज चली अभी आपने यह कविता सुनी, आपने देखा कि कविता में, प्रत्यक्ष रूप में, बदली अपने स्वारूप, अपनी उपलब्धियों, और जगत पर पढ़ने वाले प्रभाव के माध्यम से अपनी इस्थिती का बयान कर रही है, शिक्षार्थियों इस बयान के साथ साथ, छायवाद की वे विशेष्टाएं भी शामिल हो गई हैं, जिनका उल्ले खम उपर कर चुके हैं, अर्थात इस कविता में वयक्तिक्ता और आत्माभियक्ति है, वेदना तथा पीडा है, कल्पना है, प्रिक्रतितो है ही, मानविकरण भी है, प्रतिकात्मक्ता है, लाक्षनिक्ता है, और तच्सम प्रधान शैली है, इन विशेष्टाओं को इस कविता में ढूंडने के लिए, हमें इस कविता को दो पक्षों की द्रिष्टी से समझना होगा, एक बदली के पक्षमे आर्थ और दूसरा, एक इस्त्री के पक्षमे या स्वयम कवित्त्री के वेदना पूर्ण जीवन के पक्षमे आर्थ, वेदना ग्रस्तनारी के पक्ष में बताया जा सकता है एक तरफ मैं अपना परिचे देती है नीर भरी दुख की बदली यानि एक तरफ मैं बदली है और उस परिचे के बाद इस कविता में एक पद आता है दुख की बदली यानि एक तरफ तो मैं बदली है दूसरी तरफ वह दुख की बदली है अब बदली तो दुख की होती नहीं इसलिए इस पद के आने के कारण इस कविता में ये जो दुख शब्द है इसको हम कवित्री के या किसी इस्त्री के या जिसका जीवन वेदना पूर्ण और यातना से ग्रस्त है उसके पक्ष में इसका अर्थ कर सकते हैं सिक्षार्थियों अब तक आप समझ ही गए होंगे कि इस कविता के समानांतर दो अर्थ हैं यानि एक तरफ इस कविता को समझने के लिए हम बदली के साथ इसका संबंद बिठा सकते हैं और दूसरी तरफ कवित्री या किसी इस्त्री के संबंद में इसका अर्थ बिठा सकते ह इतना समझने के बाद या इतना जान लेने के बाद आईए इस कविता को तीन अन्शों में बाट लें फिर उसके बाद इसे समझने का प्रियास करें पहला अन्श पांच पंक्तियों का है आईए इसे एक बार फिर से पढ़ते हैं सिक्षार्थियों देखते हैं किस तरह से इन पंक्तियों का एक अर्थ बदली के संदर्व में है और दूसरा इस्त्री के संदर्व में पहली पंक्ति है मैं नीर भरी दुख की बदली हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि बदली मैं है लेकिन दुख की बदली इस्त्री है इसके साथ साथ इस्पंदन में चिर्निस्पंद बसा बादलों के गर्जन के पीछे उनके इस्पंदन के पीछे आकाश रहता है यानि बादल आकाश में छाये रहते हैं बदली आकाश में छाये रहती है और वो जो आकाश है वो इस्थिर रहता है यानि ये जो इस्पंदन है ये जो शोर है ये जो गर्जन है ये आधारित है उस चिर निस्पंद पर जो शून्य है इसके बाद क्रंदन में आहत विश्व हसा जब बादल गरशते हैं क्रंदन करते हैं आहत क्रंदन करते हैं तो उस क्रंदन को उस गरजन को उस आहत गरजन को सुनकर विश्व हसता है यानि विश्व पर बादलों का प्रभाव क्या पढ़ता है कि विश्व बादलों को देखकर हसता है पुसन होता है हम सब जानते हैं भारत एक क्रिशी प्रधान देश है और बादलों का होना कितना आवश्यक है उनका गरजना कितना आवश्यक है ये हमसे अधिक और कौन जानता है इसलिए बादलों के उस शोर गुल में चाहे जितनी आहता हो चाहे जितनी पीडा हो लेकिन विश्व को वो अपनी पीडा में से भी कुछ देने का प्रियास करते हैं इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि क्रंदन में आहत विश्व हसा इसके बाद बहुत सुन्दर एक कलपना की गई है बादलों की उनके नेत्र बताए गए हैं पूरे बादल जैसे नेत्र हैं और उन नेत्रों में बिजली की जो चमक है वो दीपक की तरह जलती यह बहुत सुंदर बनन है इस कविता में और उन दीपकों के जलने के बाद क्या होता है पलकों में निरजहरणी मचली निरजहरणी के मतलब जल का श्रोत बादल पानी देते हैं बादलों के भीतर से पानी बहता है एक तरफ तो बादलों के भीतर बिजली की जो चमक है वो दीपक की तरह है दूसरी तरफ उनकी पलकों से निरजहरणी मचलती है यानि जल की धारा बहने लगती है, ये अर्थ बादलों के संदर्व में था, अब इसी अर्थ को हम घटित करते हैं इस्त्री के पक्ष में, साफ साफ कहा गया है कि मैं नीर भरी दुख की बदली हूँ, यानि मेरे जीवन में दुख के अलावा, दुख के बादलों के अत्रिक्त कुछ भी नहीं है, जब मैं करंदन करती हूँ, दुखी होती हूँ, छटपटाती हूँ, तो उसका विश्व पर कोई असर नहीं पड़ता, तरसल जिसमें यातना होती है, उसकी यातना और अधिक बढ़ जाती है, जब उस यातना को समझने वाला कोई नहोगता है, यानि एक तरफ तो वेदना से ग्रस्त, दुख से ग्रस्त इस्त्री है, दूसरी तरफ उसकी वेदना को कोई समझने वाला नहीं है, उल्टे विश्व उसकी वेदना पर हसता है, उसके दुख को समस्ता नहीं है, एक प्रसिद्ध पंक्ती है मीरा की, मेरो मरण और जक्की हासी, यानि मैं तो वियोग से मर रही हूँ, तडप रही हूँ, लेकिन जगत मेरे इस वियोग पर हस रहा है, इसलिए कवित्री ने भी कहा है, मेरे आहत करंदन में विश्व हस रहा है, नैनों में दीपक से जलते, कवित्री ये कह रही है कि मेरे नैनों में दीपक की चमक है, लेकिन वो जो दीपक की चमक है, वो जो सौंदर्य है, वो आशू बनकर निकल रहा है, यानि एक तरफ तो आशा है, चमक है, दूसरी तरफ उस आशा का पर्यावसान निर्जरनी में हो रहा है, जल की धारा में हो रहा है, यानि आशा और निराशा का ये जो द्वंदु है, इसका अंत हो रहा है आसूं में यानि आशा पूरी नहीं हो रही है आशु निकल रहे हैं तो सिक्षार्थियों अभी आपने ये देखा कि इस कविता की प्रारंभिक पांच पंक्तियों का हमने किस तरह से अर्थ दोनों संदर्भों में किया एक बदली के संदर्भ में और दूसरा वियोग से ग्रस्त या वेदना से ग्रस्त किसी इस्त्री के संबंद में और हमारे समाज में परंपरागत समाज में पुराने समाज में तो वैसे भी इस्त्री के आसपास कुछ सीमाएं होती थी उन सीमाओं के कारण उसका जीवन वेदन ग्रस्त हो जाता था इस बात को इस कविता के माध्यम से समझा जा सकता है अब इस पहले अंश को समझ लेने के बाद आईए हम दूसरे अंश को एक बार फिर से पढ़ते हैं और उसे फिर से समझने की कोशिश करते हैं मेरा पगपग संगीत भरा श्वासों में स्वप्न पराग ज़रा नवके नवरंग बुनते दुकूल छाया में मलय बयार पली मैं शितिज भिरकुट पर घिर धूमिल चिन्ता का भार बनी अविरल रजकन पर जलकन हो बरसी नव जीवन अंकुर बन निकली इख्षार्थियो अभी आपने यह पंक्तियां सुनी बेहद मधूर गीतात्मक और चंद से युक्त यह पंक्तियां हैं लेकिन जितना सौंधर यह इन पंक्तियों में उपर उपर से नजर आ रहा है उतनी ही इनकी पीड़ा भी है इनसे पीड़ा भी अभिव्यक्त हो रही है उस पीड़ा को समझने की जरूरत है हम वही प्रयास फिर से करते हैं कि एक तरफ तो इन पंक्तियों का अर्थ बदली पर घटित कर देखते हैं और दूसरी तरफ इस्त्री के संदर्ब में देखते हैं बदली का संगीत क्या है? बदली जब आकाश मार्ग से गुजरती है तो उसका गरजना और उस गरज से यह जो पूरा जीव जगत है इसमें हल चल होती है यह सारा मिलाकर एक संगीत बनता है यानि बादलों का भी अपना संगीत होता है उसे संगीत की तरह हम ले सकते हैं और जब बदली घिरती है और वायू चलती है तो जैसे वो वायू बदली की सांसें है उन सांसों से क्या निकल रहा है? स्वपन पराग जहर रहा है उनसे जब हवा चलती है बादलों के समय का, और सपने भी निहित होते हैं उस पराग में इस जगत के फलने फोलने के, प्रसन्न होने के, फसलों के होने के, ये सारी अभिव्यक्ती इन पंक्तियों के माध्यम से हम देख सकते हैं इसके आकाश का चित्रन किया गया है कि किस तरह से आकाश में इंद्र धनुष एक वश्तर बुन रहा है वश्तर के रूप में मौजूद है और इसके साथ साथ जो छाया है उस वश्तर की उसमें मलय बयार जो है वो पल रही है मलय बयार एक सुगंधित वायू है जो मलय परवत की तरफ से बहती है यानि जब बदली घिरती है तो संगीत भी होता है, स्वपन भी होता है, पराग भी जहरता है और मलय बयार भी चलती है इसके साथ एक बिम्ब है अगली पंक्तियों में वो बिम्ब ये है कि जब क्षितिज पर बदली घिरती है तो कैसी लगती है क्षितिज माने जहां आकाश और धर्ती का मिलन होता है वो दिशा उसे क्षितिज कहते हैं और माल लो उस तरफ बदली घिरी हुई है तो कैसे लगती है जैसे क्षितिज की भृकुटी पर भृकुटी हमारे आख के उपरी हिस्सा उस धूमिल भृकुटी पर जैसे चिंता च्छाई हुई हो दरसल यह च्छायवादी सौंदर यह बोध है जो अमूर्त में मूर्त की कल्पना करता है जिन चीजों को हम देख नहीं सकते चिंता को हम देख नहीं सकते लेकिन यहां इस रूप में देख पा रहे हैं कि जो क्षितिज है उस पर जो बदली घिरी हुई है जैसे चिंता के रूप में हमारे सामने वो मौजूद हो इसके बाद बरसने का वर्णन है कि बदली जब धर्ती पर रज कणों पर मिट्टी के कणों पर जल कण के रूप में बरसती है तो क्या घटित होता है हम सब जानते हैं कि जीवन अंकुर निकलने लगता है यानि वही बदली जब बरस जाती है तो मानो किसके रूप में हमारे सामने नया रूप धारण करती है नए जीवन अंकुर के सामने हमारे सामने निकल कर आती है इसी अर्थ को अगर हम घटित करें इस बदली को हम घटित करें या इस अंश को हम घटित करें इस्त्री के जीवन पर तो यहाँ चुकि इस्तृ सहज रूप में ही सुंदर मानी जाती है सौंधर्य पूर्ण उसका जीवन है तो यहाँ यह कहा गया है कि इस्तृ के पच्चाप में उसके चलने में मेरा पकपक संगीत भरा वो जो वेदना से ग्रष्ट इस्तृ है वो ये बता रही है कि वैसे तो मेरा जीवन वेदना से ग्रस्त है लेकिन मेरी गतिविधियों में सौंदर्य है मेरी पदचाप में, मेरे चलने में संगीत है, योवन का संगीत है, मेरे स्वासों से कामनाएं जरती हैं, स्वपन जरते हैं और मेरे जो वस्त्र हैं वो जैसे वस्त्र सुगंधित हैं। उनकी छाया में जैसे मलय बयार पलती है। यह एक तरह से इस्त्री को देखने का छायवादी नजरिया है। इसके बाद सौंदर्य के होने पर भी चिंता के भार से ग्रस्त है वो इस्तरी क्योंकि जीवन में वेदना है और अन्तत है आसूं के रूप में जो जलकन बरसते हैं वो बरसते तो हैं लेकिन आसूं के बरसने के बाद वो नई आशा का संचार करने वाले होते हैं हम जानते हैं कि जब हम रो लेते हैं तो रोने के बाद हम फिर से स्थिर हो जाते हैं इसलिए कवित्री यहां यह कह रही है कि आसूं के बरसने के बाद आसूं के होने के बाद भी आसूं के निकलने के बाद भी ये जो अश्रू हैं ये जब शान्त हो जाते हैं तो नई आशाओं का संचार करने वाले होते हैं जैसे बदली नई आशाओं का संचार नए जीवन अंकुरों के माध्यम से करती है आईए सिक्षार्थियो अब इस कविता का अंतिम हिस्सा देखते हैं ये अंतिम हिस्सा भी आठ पंकियों का है और पहले के अंशों में बदली ने अपने उमडने घुमडने और बरसने का चित्रन किया है लेकिन इस अंश को अगर हम देखें तो हम ये पाएंगे कि इस जगत में बदली का क्या अस्थित्व है उसकी क्या इस्थित्व है उसका व चिन्ह न दे जाता जाना सुधि मेरे आगम की जग में सुख्के सिरन हो अंत खिली विस्तित नभका कोई को ना मेरा न कभी अपना होना परिचय इतना इतिहास यही उमडी कल्थी मिटाच चली सिक्षार्थियों आप देख रहे हैं कि इस कविता का जो अंत हो रहा है वो बेहद निराशापूर्ण दुख की इस्तिती में हो रहा है इसलिए इस कविता को हम करुणा की कविता भी कह सकते हैं और महादेवी वर्मा की कविताओं की बहुत बड़ी विशेष्टा ये है कि उनकी कविताओं के माध्यम से उनके गीतों के माध्यम से करुणा की अभिव्यक्ति होती है करुणा उनकी कविताओं की एक प्रमुख विशेष्टा है क्योंकि महादेवी की कविताओं में लगातार आपको इस्त्री का ये वेदना पूर्ण जीवन नजर आता है तो आईए इन पंक्तियों का हम अर्थ देखते हैं बदली के संदर्ब में अगर इन पंक्तियों का अर्थ करें तो बदली ये कह रही है मेरा आना न तो पत को मलिन करता है और मेरा जाना न कोई चिन्न छोड़ता है वैसे तो सामाने तोर पर हम देखते हैं कि जब कोई आता है तो पैरों के चिन्न बनते हैं जाता है तब भी चिन्न छोड़ जाता है लेकिन बदली ये बात कह रही है कि मेरा आना न पत को मलिन करता है और मेरा जाना न कोई निशान छोड़ता है जरा आकाश में देखिए जब बादल आते हैं तो मलिंता को धोते हैं, मलिंता पहलाते नहीं है और जब बरस कर चले जाते हैं आकाश साफ हो जाता है तो कोई नहीं कह सकता कि यहां थोड़ी देर पहले बादल था इसी तरह से जगत बदली को किस रूप में याद करता है जब वो बरस के चली जाती है तो एक सुख की सिहरन के रूप में उसे महसूस करता है उसकी इसमृती सुख की सिहरन है बादल का आना सुख की सिहरन है सुख फैलाता है बादल जब बरस कर चला जाता है तो लोग उसे य होना नहीर कोई को न नहीं रहता इसलिए मेरा इस्थान कोई कोई नहीं है आकाश, आकाश मुझे स्थान कुछ देर के लिए देता है, उसके बाद मैं समाप्त हो जाती हूँ, और यही मेरा परिचय है, यही मेरा इतिहास है, कि कल उम्री थी, आज बरस कर मिट गई, अब मुझे कोई देखने वाला नहीं है, या मैं किसी को दिखाई नहीं दे रही हूँ, बदली यहां अपनी दरसली बेहत विश्वसनिय पंक्तियां हैं, ऐसा हम देखते हैं, कि बदली आकाश में आती है, उमरती है, घुमरती है, बरस्ती है, नए अंकुरों को पैदा करती है, आकाश से जैसे धर्ती पर उतरती है, और उसके बाद आकाश में अपन ये कह रही है कि संसार में मेरा आना और जाना इसको कोई नहीं जानता और ये इतिहास जैसे पूरुशों का इतिहास है इस तरी का इतिहास नहीं है इसलिए इस पूरे जगत में मेरा केवल इतना ही इतिहास है कि मैं दुख को भोगूं और दुख को भोग कर इस संसार से विद पंक्तियों में किस तरह से एक इस्तरी अर्थ है बदली का अर्थ तो साफ साफ सामने है ही बदली का रूपक तो हमारे सामने है ही उसके साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि किस तरह से इन पंक्तियों में एक इस्तरी अर्थ है दरसल ये इस्तरी अर्थ आधुनिकता की बहुत ब कि हमारे साथ कितना अन्याय हुआ है और वो अपनी उपस्थिती को दर्ज करने की कोशिश करते हैं महादेवी वर्मा भी यहां इस्त्रियों की प्रतिनिधी बन कर समाज को यह समझाने की कोशिश कर रही है कि इस्त्रियों का जीवन वेदना पूर्ण है और उनको इतिहास में शामिल नहीं किया जा रहा सिक्षार्थियों आईए अब इस कविता के शिल्प सौंधर्य को समस्ते हैं आपने देखा कि गीत का काव्यार्थ दो अर्थों पर साथ-साथ खुलता है इसी लिए इसमें लक्षणा और व्यंजना बहुत सुन्दर रूप में प्रियोग हुई हैं लक्षणा और व्यंजना दो शब्शक्तियां हैं जिनका इस कविता में सुन्दर प्रियोग हुआ है आप जानते ही हैं कि जहां वाक्य का अर्थ सीधे-सीधे नहीं खुलता और वाक्य में बाधा उत्पन होती है वहां लक्षणा से हम अर्थ ग्रहन करते हैं इस बात को हम इस वाक्य के माध्यम से भी समझ सकते हैं जो आपके सामने है मुख्यार्थ में बाधा होने पर रूढ़ी अत्वा प्रियोजन से मुख्यार्थ से सम्मंधित अन्य अर्थ लिया जाता है तो लक्षणा शबशक्ती होती है आपके सामने कुछ पंक्तियों को हम दे रहे हैं जरा इन पंक्तियों की लाक्षणिक्ता पर ध्यान दीजिए पलकों में निरजहरणी मचली इसके साथ एक पंक्ति ये भी है शितिज भृकुटी पर घिर धूमिल सिक्षार्थियों पूरी कविता में कई जगहे उरूपक अलंकार भी है जैसे आपके सामने हैं ये पंक्तियां श्वासों में स्वप्न पराग जहरा दूसरी पंक्ति है शितिज भृकुटी तीसरा उधारण है नवजीवन अंकुर बन निकली सिक्षार्थियों हम छायवादी कविता की विशेशताओं की चर्चा कर चुके हैं इस कविता में कुछ अन्य विशेशताएं भी मिलती हैं जो छायवाद की विशेशताएं हैं जैसे मूर्थ की अमूर्थ से तुलना, मैं क्षितिज भृकुटी पर घिर धूमिल, चिंता का भार बनी अविरल, अमूर्थ की मूर्थ से तुलना, मैं नीर भरी दुख की बदली, अमूर्थ की अमूर्थ से तुलना, सुधी मेरे आगम की जग में सुक्की सिहरन हो अंत खि इसके बाद वयक्तिक व्यथा और भावनाओं का प्रिकृति पर आरोप इस कविता की विशेष्टा है इस कविता में विशेषण विपरियाय भी मिलता है क्रंदन में आहत विशु हसा जब विशेषण अपना स्थान छोड़ कर कहीं और प्रियुक्त होता है तो उसे जहारण में विशेषण विपरियाय हमें मिलता है इन विशेष्टाओं के अतिरिक्त यह जो गीत हमने आपके सामने प्रस्तुत किया महादेवी वर्मा का इसमें और भी कई विशेष्टाएं भाशाई द्रिष्टी से मिलती हैं जैसे इसका शब्द चैन बहुत सुंदर है इसमें नादात्मकता है जो गीत की विशेष्टा होती है नाद सौंदर्य है यानि गाने में अच्छा लगता है सकानों को सुनने में अच्छा लगता है लगु छंद हैं छोटे छोटे छंद हैं इस गीत में गेयता है इसे गाया जा सकता है मधूरता है और इसके साथ साथ इस कविता में सौंदर्य का एक पूरा विधान भी है इन संदर्भों की दृष्टी से भी इस कविता का विशेश महत्व है सिक्षार्थियों हमें आशा है कि आज हमने जो चर्चा आपके सामने इस कविता की की इस गीत की की उससे आपको बहुत सी बातें समझ में आ गई होंगी धन्यमार